अभिनंदन, आभार और बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों ज्योतिष विज्ञान के इस ऐतिहासिक चैनल पर, और मैं हूँ आप सबका एस्ट्रो दोस्त RUPEN R. Shah. समय की कुछ विडंबना है, अभी अभी दैनिक राशिफल फ्रेया शाह पे कंप्लीट हुआ और ये MKSA है। दैनिक प्रयोग है 24 घंटों का एक प्रयोग। राशि कोई भी हो, जन्मांक में अवस्थाएँ कुछ भी हो, और आप पूरे विश्व में कहीं पे भी रह रहे हो, 24 घंटों में कोई चमत्कार नहीं होगा। यह ग्रहों की बैलेंसिंग का एक दैनिक प्रयास है। नियमितता और धैर्य, इन दो चीजों की इस सेगमेंट के साथ जरूरत पड़ेगी। इन दो चीजों को इन्वेस्टमेंट कीजिए, लॉन्गर टर्म में आपके जीवन में बहुत सारी पॉजिटिविटी लाने में हम एक छोटा सा निमित्त बनेंगे। दिनांक 23 जनवरी 2023 सोमवार का दिन मास्टर की। कब करनी है? सुबह स्नान करने के बाद। क्या करना है? 5 मिनट के लिए भ्रामरी प्राणायाम कर दीजिए। मतलब अंगूठे के अंगूठों को कानों के ऊपर, उंगली या यहाँ पे, यहाँ पे देखते रहिए, गहरी सांस लीजिए, मुंह बंद रख के ओम शब्द का उच्चारण कीजिए और पूरे आंतरिक ब्रह्मांड में कहाँ कहाँ पे उसके स्पंदन आपको महसूस हो रहे हैं वो ढूंढने की कोशिश कीजिए। अगर बिल्कुल प्रैक्टिस नहीं है तो नाभि तक होगा, अगर रेगुलरली कर रहे हैं वो आज्ञा चक्र की सीरीज के समय से कर रहे हैं। जो लोग रेगुलरली कर रहे होंगे उनको तो पैर के अंगूठे में भी इसके स्पंदन महसूस होंगे। और जब ओम शब्द का उस ध्वनि का स्पंदन आंतरिक ब्रह्मांड में घूमता है, फैलता है, तो नेगेटिविटी डिस्ट्रॉय होना तय बात है। तो ये कल 5 मिनट तक करना है। अब ये करते करते मत सोचिएगा कि 5 मिनट हो गई, 4 मिनट हो गई, कितना टाइम हुआ, 1-2 मिनट ज्यादा हो गई, क्या फर्क पड़ता है। तो कितना समय हुआ उसमें नहीं, कॉन्सेंट्रेट यहाँ पे रखिए क्या आपको दिखता है, और ओम शब्द के स्पंदन को महसूस करने की कोशिश कीजिए। अब सुवर्ण अक्षर, एक छोटा सा प्लेन पेपर लेना है, स्क्वायर चौकोर, और उसके ऊपर जो अक्षर हम बताएंगे वो आपको हिंदी में लाल पेन से लिखना है। 24 घंटों के लिए उस पर्ची को अपने पास रखिए। दूसरे दिन जब नया सुवर्ण अक्षर आप लिखेंगे तो पुरानी वाली पर्ची को बीच में से दो भाग में फाड़ दीजिए, घर के बाहर किसी भी पेड़ या पौधे के नीचे रख दीजिए। पेड़ पौधा नहीं है तो कहीं पे साइड पर रखिएगा, किसी का पैर वगैरह ना पड़े। कागज को डस्टबिन में मत डालिए और जलाइएगा मत। सब कुछ पॉसिबल नहीं है तो लास्ट ऑप्शन में अपने उल्टे हाथ की हथेली के सेंटर में लिखिए। मतलब आप राइट ही है तो लेफ्ट हैंड की हथेली के सेंटर में, लेफ्ट ही है तो राइट हैंड की हथेली के सेंटर में। अक्षर भी एक विज्ञान होता है। मास्टर की और सुवर्ण अक्षर इकट्ठे ज्यादा प्रभावी होते हैं, दोनों को कीजिए। कल का सुवर्ण अक्षर जो आप लिखेंगे वो है डमरू वाला ड। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है।
अब ब्लास्टिंग बर्थडे और एनिवर्सरी, किसी भी साल में अगर 23 जनवरी आपका जन्मदिन है या फिर आपकी मैरिज एनिवर्सरी है, प्रयोग एक पॉजिटिविटी पूरे साल के लिए। बर्थडे है तो खुद करना है, मैरिज एनिवर्सरी है दो में से दोनों करे तो ज़्यादा अच्छा है, अदरवाइज दो में से कोई एक करेगा तो भी चलेगा। एक साल के लिए पाँच मिनट, 24 घंटों के दिन में से पाँच मिनट भ्रामरी प्राणायाम के लिए आ, अपनी लाइफ में सेट कर लीजिए। स्नान के बाद डेली करना है। अगली बर्थडे एनिवर्सरी पे आपसे मिलेंगे कि इतना साधारण सा दिखने वाला प्रयोग आपके जीवन में, व्यक्तिगत जीवन में और पारिवारिक जीवन में कितनी सारी पॉजिटिविटी लेकर आया है। मैंने पहला ही कहा कि धैर्य और नियमितता, इन दो चीज़ों का इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। जरूर से कीजिएगा। RUPEN R. Shah नाम के इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, साथ वाला बेल आइकॉन दबा दीजिए और उसके बाद तीन ऑप्शंस आएंगे, <clears throat> all के ऊपर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। और हमसे अगर लाइफ के किसी प्रॉब्लम के लिए सॉल्यूशन चाहते हैं, स्वागत है आपका। WhatsApp number nine seven one four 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 three one one zero, nine seven one four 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 three one one zero. Call मत कीजिएगा, कॉल्स हम नहीं ले पाएंगे। अपना नाम, बर्थ डिटेल्स और प्रॉब्लम्स डिटेल्स के साथ व्हाट्सएप नंबर के ऊपर लिख दीजिए। अक्षय जी आपको वहाँ पे मिलेंगे, प्रोसीजर वहाँ पे समझा दिया जाएगा। नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। जय हिंद।